सबसे पहले बात इंसाफ के रण की आज फिर कौलकाता में छात्रों का मार्च जारी रहेगा फिर से छात्र प्रोटेस्ट करने वाले हैं और राज्य सचे वाले की ओर मार्च का ऐलान कर दिया गया है प्रोटेस्ट को देखते हुए कड़ी सुरक्षा पढ़ा दी गई है कौल काता कांड के विरोध में प्रोटेस्ट का ऐलान चात्रों का राज्य सचे वाले मार्च का ऐलान है और इसी को लेकर मार्च को देखते हुए कौकाता में कड़ी सुरक्षा की व्यवस्था भी की गई है पुलिसबल तैनाथ है पुलिस प्रशासन ने अपनी ओर से तैयारी क की मांग और इसलिए मार्च कर रही है, राज्य सचेवाले मार्च का एलान कर दिया है, इनसाफ की लड़ाई जारी है और आज फिर से प्रोटेस्ट करेंगे च्छात्र, कौलकाता कांट के खिलाफ लगातार मार्च हो रहा है, नबनना अभ्यान के जरिये मार्च किया जाएग इस अभ्यान की शिरुवात की गई है नियाय दिलाने के लिए छात्रों का प्रदर्शन होगा और ममता सरकार से स्तीफे की मांग भी छात्र कर रही है तो दो तस्विरे आपकी टीवी स्क्रीन पर आज छात्रों का मार्च निकलेगा और ये बताया जारा कि नबनना अभियान के तैट की मार्च निकला जाएगा यानि की सची वाले तक ये मार्च निकला जाएगा कोलकाता में कड़ी सुरक्षा वैबस्ता भी आप देखी जा र करता है क्योंकि लगातार चात्र प्रदर्शन कर रहे हैं अपनी मांगों को लेकर उनका ये कहना है कि जिस तरह कि घटना हुई है उसके बाद ममता सरकार को इस्तीफा दे देना चाहिए लेकिन सबीच छात्रों ने एक बार फिर से बड़े मार्च का एलान किया है और राज करता कान के बाद डॉक्टर्स में आक रोज जो है वो अब सडकों पर लगातार दिखाई दे रहा है तो देखें किस तरीके से कुलगता कान के खलाफ यावद मार्च हो रहा है आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से नबन्या अभ्यान जो है वो अब चलाए जा रहा है आगे आपको बताएंगे इंसाफ के लिए ये रण चल रहा है ये मार्च निकाला जारे जिसकी तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे थे नबना अभियान के जरिये प्रदर्शन किया जा रहा है चात्र संगठन जो है वुन्याए मार्च निकाल रहे है कुछ जगा ऐसी हैं जहाँ पर पांच अल्यूमिनियम बैरिकेट्स भी लगाए गए है सुरक्षा विवस्ता कितनी कड़ी की गई है यह आपको पता रहे हैं CCTV के जरिये पूरे मार्च पर नजर भी रखी जा रही है और इनकी मांग है कि ममता सरकार जो है वो स्तीफा दे ममता सरकार से स्तीफे की मांग भी यह चातर कर रहा है प्रदुशन के लिए लेकिन अनुमती नहीं ली गई पुलिस की दरफ से कहना है पुलिस कह रही है कि प्रदशन के लिए कोई अनुमती उनसे रही ले गई है मार्च के दौरान हिंसा होने की भी आशंका और इसलिए 3000 पुलिस कर्मी की तैनाति की गई है सुरक्षा व्यवस्ता चाक चौबन की गई है CCTV भी लगाए गये है CCTV से इस पूरे मार्च की निगरानी भी की जा रही है बिल्कुल शिखा आपको बता रहे थी कि किस तरह कमार्च होना है और किस तरह की सुरक्षा व्यवस्ता वहाँ पर जतिन हमारे साथ जोड़ चुके हैं जतिन ममता सरकार के खलाब लगातार आक्रोश देखा जा रहा है लेकिन दूसरी तरफ पुलिस प्रिशासन की ओर से अनुमती नहीं मिली है और ना ही किसी ने पुलिस से अनुमती मांगी है ऐसा वेस्ट बेंगॉल एड्मिस्टेशन और कौलकटा पुलिस का साफ़तोर पर कहना है इसको नबनना मार्च का नाम दिया गया है और ये मार्च अलग अलग पॉइंट से शुरू होगा जिसमें है तमाम पॉइंट से यह मार्ज शुरू हो के पहुचेगा नवनना जिसको कॉलकता में सचिवाले बोला जाता है जहां पर मंताव अनरजी का दफतर भी है और तमाम एडमिस्रेशन वर्क महां से किये जाते हैं हलांकि नवनना के आसपास की जितने भी रोड्स हैं उसको पूरे मंगाल या यू कह लिजे कि कॉलकता में महौल कराब करने की कोशिश है उपद्र भी इसका फायदा उठा सकते हैं और यही कारण है कि बड़ी संक्या में जो प्रोटेस्टर्स को रोकने की कवायत है वो बहुत तेजी से शुरू की जा रही है तो वहीं इसको लेका राजड कि कॉलकता पुलिस ने 144 जो किया बदलकर 163 हो गई है कि एक जगा पर चार से जाता लोग इखटे नहीं हो सकते यह सेक्शन भी लागू कर दिया है और लगतार इस तरीके के पोस्टर्स भी अलग-अलग पॉइंट्स पर लगा दिये गए कि अगर आप कानून का उलंगन कर लिया उनको घर से बाहर ने निकलने दिया जा रहा है जो होस्टल में रहते हैं उनको भार निकलने नहीं दिया जा रहा है तो कहीं न कहीं आज का दिन कॉलकता के लियास से बहुत महत्वून है क्योंकि इससे पहले हम लोगों ने देखा कि जैसे भी कोई प्रोटेस्ट होत अंजन पर हर्ताल कर रहे थे और ये तस्वीरे उसी की है और सवाल यही उठा है कि आखरी कौन सा एजेंडा चलाया जा रहा है कि युनिवर्सिटी में जाती की गड़ना की मांग की जा रही है बारे मांगे की गई लेकिन सबसे मुख्य मांग जो है वो जाती की गड़ना पाड़े होते हैं तो चलिए बात कर लेते हैं जारखन के पूर्वरसियम चंपई सोरेन के बारे में क्योंकि बीते पिछले कुछ दिनों से वह काफी जाधा सुर्कियों में थे कि वह आखिर कौन सा रास्ता चुनने वाले हैं लेकिन अब उनकी पिक्चर क्लियर हो चुकी है क कि वो 30 अगस को बीजेपी में शामिल होने जा रहे हैं देखिए सीसी जोई ये रिपोर्ट उठा पटक के जंजावातों से जूज रही जारकन की राजनीती में अब फिलहाल ठहराव क्याज जगी है चमपई सोरेन को लेकर जो पिक्चर अभी तक साफ नहीं थी उसकी रिलेज देख भी अब सामने आ चुकी है अब चमपई 30 अगस को बीजेपी का दामन धामने के लिए एक दम तयार है जी हाँ, अटकलों के बाजार का गर्म हुना, चमपई का दिल्ली आना और जहरकन की सियासत में आइस धिरता का दौर लेकिन अबस दौर में कुछ ठहराव आया है इस से पहले जब चमपई सोरेन दिल्ली पहुचे थे तो उनके बागी तेवर को देख कर कोई भी भाग सकता था कि ये किसी नए राजनीतिक मोड की तयारी है लेकिन तब चमपई कुछ खास नहीं बोले थे, सुनिए क्या मुलाकात हो नहीं है पार्टी के बरिश मेताओं से मुलाकात हो लिए कि अभी एक दो तक सब कुछ फाइनल हो जाया करेंगे इसे तो बात नहीं यह मुदा आई है सब बीजेपी में शामिल हो नहीं या अर्ला काटी बना करके सामने आएगे इलायंस करें इसे आप ने दोनों अप्शम इस बयान में चंपई ने कुछ साफ तो नहीं कहा लेकिन इशारा लगभग साफ था और अब सूत्रों के हवाले से खबर ये है कि चंपई के बीजेपी में आने की पटकता लिख दी गई है आम चाहस से मुलाकात हो चुकी है और अब अपनी कर्मभूमी रांची में पहुच कर बीजेपी का दामन थाम लेंगे खैर चंपई के बीजेपी में आने से ये तो तैह है कि जार्खन में अपनी मजबूती का प्रयास कर रही बीजेपी को बल मिलेगा और आने वाले चुनाओं में चार्खन मुक्ति मूर्चा के मुश्किले बढ़ जाएंगे ब्यूरो रिपोर्ट रिपाब्लिक भारत कि भारत